उसके लिए अगर आप थोड़ी प्राक्रितिक चीजों का इस्तिमाल अगर करें तो प्राक्रितिक चीजों से आप अपने त्वचा को बहुत साफ रख सकते हैं दरसल में क्या है विदेशी कमपनिया इस तरीके से एड बनाते हैं जैसे हिंदुस्तान यूने लीवर हो गया या जो बड़ी-बड़ी मल्टिनेशनल्स विदेशी कमपनिया हैं बड़ी-बड़ी एड लगाते हैं और बड़ी-बड़ी तरीके से प्लान करके अपने क्रिम्स को बेचते हैं और करोडो करोडो रूपिय का मुणाफा कमा की ले जाते हैं लेकिन आयरवेद में हमारे पास इसका बहुत अच्छा समधान है और देश की कमपणियों का अगर आप इस्तिमाल करेंगे तो देश का पैसा देश में रहेगा तो आप लोग चाहें जहां पर आप आपको मुहासा है अगर आपके चेहरों में मुहासा है तो आप निम फेस पेक अगर आपका त्वचा थोड़ा तेली है तो आप निम फेस पेक का इस्तिमाल कर सकते हैं इसे पानी में पेस्ट बना करके थोड़ा देर आपको अपने चेहरे में लगा के छोड़ देना है टीक हो जाएगा और साथमें आप चाहिए तो āलॉ वीरा का शुद्ध है या अगर आप क्रीम में दूसरा क्रीम भी लगाना चाहिए तो चंदन क्रीम है या पूरी तरह से नैचुरल बनाया गया है आप इसे लगाएंगे तो आपकी तवचा मुलायम रहेंगे और साथ में आपका मुहासे ये भी ठीक होंगे और साथ में एक बहुत ही अच्छी आउसदी है उस आउसदी का भी आप लोग जो है इस्तिमाल अगर करते हैं जिसे एलो वीरा जूस है एलो वीरा जूस आप अगर सवेले सवेले इस्तिमाल करें तो ये बहुत ज़्यादा आपके लिए फाइदे मंद है तो आप हमारे सभी 54 सवदेशी केंद्रों में ये आउसदियां उपलब्द हैं या आनलाइन हमारे इन नमबरों में फोन करके आप इन उसदियों को मंगवा सकते हैं आप परहेज में तली भूनी चीजें का इस्तिमाल ना करें जंग फूर्ट फास्ट फूर्ड सराब धुम्रपांट ये इन चीजों का कतई आप सेवन ना करें आप ज्यादा से ज्यादा अच्छे हरी सबजियां और ज्यादा से ज्यादा पानी का आप सेवन करें रिफाइन डाइल अगर हो सके तो नहीं सेवन करें तो ये बहुत ही अच्छा है आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद यदि आप कुछ बड़ा काम करने का सोच रहे हैं तो करिए बड़ी शुर्वात श्री जवन स्वदीशी केंद्र के साथ करिए अपने सपनों को पूरा श्री जवन स्वदीशी केंद्र के साथ करिए बड़ा श्री जवन स्वदीशी जवन स्वदीशी के साथ